गाइस पिछले वीडियो में बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी कि इस ऐप के बारे में बताओ, ये सिमुलेटर कैसा है, कैसे ये काम करता है। तो इस ऐप के बारे में इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। यह ऐप हर उस स्टूडेंट के लिए ज़रूरी है जो सीएनसी प्रोग्रामिंग सीखना चाहता है, और ये बहुत ही बहुत ही शानदार ऐप है। इसके थ्रू आप आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी आप सीख सकते हैं। आपकी स्किल्स इस ऐप के थ्रू डेवलप होंगी सीएनसी प्रोग्रामिंग में, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे पास ये सीएनसी सिमुलेटर है। इसके मेनली जो फंक्शंस हैं उसके बारे में मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जहाँ पे कॉर्नर में ये अलग-अलग व्यू के लिए टू नंबर, और ये देखिए ये इसको movement up down left right, इधर अगर मूवमेंट करवाना हो पूरे को ही तो उसके लिए है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये वाला ये एरो इसको घुमाने के लिए आप इसकी अलग-अलग डायरेक्शन में आप घुमा के देख सकते हैं, ठीक है, इस तरह से। और ये जो है फोर्थ नंबर, ये जूम इन और जूम आउट के लिए है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कोने में ये ऐप को एग्जिट करने के लिए, अगर आप सिमुलेशन को एग्जिट करना चाहते हो तो उसके लिए है, ठीक है। उसके जस्ट नीचे है, इसमें कोई नया प्रोजेक्ट न्यू प्रोग्राम आपको बनाना है उसके लिए न्यू प्रोजेक्ट, और जो पुराने आपने कर रखे हैं सेव कर रखे हैं और कुछ प्रोग्राम इसमें आते हैं उसके लिए ओपन प्रोजेक्ट है। और अगर अपने प्रोजेक्ट को प्रोग्राम को सेव करना चाहते हो उसके लिए सेव प्रोजेक्ट। तो न्यू प्रोजेक्ट में आप न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे सेकंड नंबर में ये जो है यहाँ पे आपको मिलेगी जॉब डिटेल। जॉब के बारे में जो भी डिटेल आप देना चाहते हैं यहाँ पे आप दे सकते हैं। जो वर्क पीस की लेंथ कितनी होगी उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे देखिए 500 सौ एम एम तक आप वर्क पीस ले सकते हैं, ठीक है। और मिनिमम होना चाहिए 40 एम एम, मैक्सिमम है 500 एम एम, ठीक है। इसका डायमीटर मैक्सिमम 210 डाया है और मिनिमम 10 एम एम। 10 एम एम से लेके 210 एम एम तक का हम डायमीटर का जॉब ले सकते हैं, ठीक है। और इसके जो एंड अलाउंस जो हम छोड़ते हैं उसके यहाँ पे होता है।
ठीक है। नेक्स्ट ये है जो हमारे कौन कौन से टूल कहाँ पे है, टूल्स के बारे में आप डाल सकते हैं कि तो ये है हमारा टूल सिलेक्शन के लिए है, इसमें हम टूल्स ले सकते हैं, सभी तरह के टूल्स यहाँ पे मिल जाएँगे। बहुत से टूल आपको लॉक दिख रहे हैं रेड कलर में, उनको हम यूज नहीं कर सकते, उनके लिए इस ऐप का फुल वर्जन आपको ख़रीदना होगा, ठीक है। लेकिन आप लगभग सारे काम वैसे ही कर सकते हैं बिना फुल वर्जन ख़रीदे। आप देख सकते हैं इसमें और भी टूल हैं, जैसे एक टूल आपने जनरल टर्निंग के लिए सिलेक्ट कर लिया, और भी काफ़ी टूल अनलॉक हैं, उनमें से आप एक एक सेलेक्ट कर सकते हैं। आप थर्टी एम एम ड्रिल और बोरिंग बार भी इसमें है। देखिए जनरल टर्निंग के लिए बोरिंग है, जिसका कटिंग एंगल 95 डिग्री है। टूल होल्डर का कटिंग एंगल 95 डिग्री है, ठीक है। ये देखिए काउंटर टर्निंग के लिए ये रही, ग्रूविंग के लिए भी आपको मिल जाएगा, ग्रूविंग पार्टिंग के लिए, जनरल टर्निंग शेपिंग के लिए आर सी एम टी के साथ में, मतलब काफ़ी टूल हैं। जिन टूल्स की आपको ज़रूरत होगी वो आप सेलेक्ट करके लगा सकते हैं अलग अलग नंबर में। आठ हमारे पास पॉकेट हैं जिनमें हम टूल लगा सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ से हम प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं डिस्प्ले, और नीचे कॉर्नर में आप देख रहे हैं यहाँ से प्रोग्राम राइट करने के लिए कीबोर्ड ओपन हो जाता है, ठीक है। यहाँ से आप लिख सकते हैं O zero zero one N one end of block, ऐसे करके आप अपना प्रोग्राम बना सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट इसमें वर्नियर कैलिपर है जिससे आप डायमेंशन माप सकते हैं। ये देखिए डाई मापने के लिए यहाँ पे क्लिक करते हैं और इसको एग्जैक्ट इस लाइन से मैच करनी होगी जो आपकी जॉब की है। देखिए, ठीक है, ये डाया और लेंथ के लिए इधर से क्लिक करेंगे, इधर से, और स्वाइप करके इधर लेके आएँगे, ठीक है। तो एग्जैक्ट इस लाइन पे मैच करोगे तो एग्जैक्ट आप लेंथ माप सकते हो, ठीक है। ये डायमेंशन के लिए। और ये है कि इस ऐप का अगर फुल वर्जन ख़रीदना हो तो आपको तीन सौ बीस रुपये पे करने होंगे, लेकिन अभी हमें इसके फुल वर्जन की ज़रूरत है नहीं।
एक प्रोग्राम हम चला के देखते हैं इसमें, कोई भी साइकिल ले लेते हैं, ठीक है।
तो गाइस जैसे कि आप देख रहे हैं हमारी मशीन स्टार्ट हो गई है और ये बोरिंग का टूल जा रहा है बोरिंग करने के लिए। इसमें होल ऑलरेडी है जिसमें बोरिंग का टूल हमने चलाया है और ये देखिए आप कूलेंट भी प्रॉपरली वर्क कर रहा है। ये बहुत ही अच्छा सिमुलेशन है, जिस तरह से आप प्रोग्रामिंग करेंगे एग्जैक्ट वहीं आपको रिजल्ट मिलेगा। ऊपर में आप देख सकते हैं कि कौन सा ब्लॉक चल रहा है, सब कुछ लिखा हुआ आ रहा है। और साइड में ग्रीन कलर के आप देख सकते हैं यहाँ पे डायमेंशन दिखा रहा है कि जेड में देखिए कितने एम एम लेंथ तक अंदर जा रहा है टर्निंग करते हुए, ठीक है। एक्स में देखिए, एक्स में 21 एम एम के डाया में, और ये देखिए जेड में अभी 27, 29, 30 ऐसे करते 30 एम एम लेंथ तक ये जा रहा है अंदर, ठीक है। बोरिंग हो रहा है। इसमें मैंने आपको अलग व्यू में दिखाया है, ये थ्री डी में आप देख सकते हैं इसको। बहुत ही अच्छा ऐप है। ये आप ग्राफिकल व्यू में देख सकते हैं, ग्राफ भी दिखा देता है। काउंटर बोर बनाने के लिए नेक्स्ट टूल DCMT इंसर्ट के साथ। इन टूल की डिटेल वगैरह सब कुछ आप वहाँ से देख सकते हैं। सेकंड नंबर में मैंने आपको बताया था। और यहाँ ग्रीन कलर का जो कॉलम है आपको दिख रहा है, ये मशीन के साइड में फाइव नंबर के पास में, यहाँ पे आप देख सकते हैं इजीली कि प्रोग्राम क्या बना हुआ है और जो भी प्रोग्राम आप बना सकते बनाना चाहते हैं वो यहीं से बनाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रनिंग में कौन सा ब्लॉक चल रहा है, ठीक है। ये ग्रूविंग हो रही है। अगर गाइज आपको इस ऐप को लेके कोई भी प्रॉब्लम होती है, इसको यूज़ अगर आप सही नहीं कर पा रहे हैं, कहीं पे भी कोई भी दिक्कत होती है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं वीडियो के नीचे, मैं आपको कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और अगर आप कहेंगे तो इसके लिए मैं और भी डिटेल में एक और वीडियो बना दूँगा जिसमें हम खुद का प्रोग्राम बना के और आपको दिखाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको प्रोग्राम बना के भी दिखाऊंगा कि किस तरह से प्रोग्राम बना के हम चला सकते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा ऑपरेशन कंप्लीट। इसको आप वर्नियर से हम माप के देखेंगे।
आप देख सकते हैं यहाँ पे हम डाया माप सकते हैं, ये डाया थर्टी एम एम और इसके बाद जो हमने ग्रूविंग की है, ग्रूविंग डाया जो इसने बनाया है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं वर्नियर से माप के आसानी से। ठीक है, तो गाइस ये बहुत ही शानदार ऐप है और ये आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। यहाँ पे मैंने बता दिया, यहाँ पे इस ऐप की डिटेल मिलेगी कॉर्नर में। ये एम एम और इंच में चेंज करने के लिए, ये साउंड के लिए है और उसके जस्ट नीचे थ्री डी के लिए है। ओके, ये ग्राफिकल व्यू के लिए, ग्राफिकल व्यू आपको शो करेगा। इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर आप ओपन करेंगे, प्ले स्टोर ओपन करके और उसमें आपको लिखना है सी एन सी सिमुलेटर, जो ऑलरेडी लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए आपको दो दिख रहे हैं, ये एक है जिसकी प्राइस तीन सौ बीस रुपये है। आप फ्री वाला लेके और फ्री सिमुलेटर में आप आसानी से ये सारे काम कर सकते हैं जो मैंने अभी आपको दिखाया है। टर्निंग के पूरे काम आप इसमें कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा ऐप है। ठीक है गाइस।
नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे एक न्यू प्रोग्राम के साथ। Thanks for watching.